ओम हनुमते नमः। हमारे साथी विश्वनाथन जी पूछ रहे हैं, during first notch auto regression without LSP glowing rear cab BL unlock है, नॉट लॉक, लॉक नहीं हो रहा है, how to proceed in modified Z S M S and non modified Z S M S loco, please explain with circuit. तो आइए सर्किट के साथ देखते हैं मॉडिफाइड और नॉन मॉडिफाइड ZSMS वाले loco को।
कृष्ण कन्हैया लाल की जय। विश्वनाथन जी पूछ रहे हैं कि पहली नॉच पर जब ऑटो रिग्रेशन होता है तो मॉडिफाइड loco और नॉन नॉन मॉडिफाइड, यानी कि जिसमें ZSMS को मॉडिफाइड कर दिया है और जिस loco में नॉन मॉडिफाइड यानी कि मॉडिफाइड नहीं किया है, तो दोनों में अलग अलग क्या ट्रबल शूटिंग करेंगे। यानी कि पीछे वाला BL जो है वो अनलॉक ही रहता है, यानी कि लॉक नहीं होता है प्रयत्न करने पर भी, तो दोनों अवस्थाओं में कैसे ट्रबल शूटिंग करेंगे। तो मैं आज आपको सर्किट के माध्यम से अच्छी तरह दोनों सर्किट को दिखाकर बता दूंगा कि दोनों में क्या ट्रबल शूटिंग करेंगे और दोनों में ये कैसे होता है, तो आपको दिमाग में अच्छी तरह बैठ जाएगा। क्योंकि कई लोगों के मन में ऐसा भी रहता है कि ऐसा क्यों होता है, मॉडिफाइड में ऐसा क्या हो जाता है, नॉन मॉडिफाइड में ऐसा क्या नहीं होता है जिसके कारण ऐसा होता है। तो दोनों बातें आज हम विस्तार से समझ लेंगे, तो आप ध्यान लगाकर अच्छी तरह देखिएगा सर्किट को, वीडियो को, तो आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों और भी आप जो वीडियो हैं वो एक एक करके देखते रहिए, रिवीजन करते रहिए, ताकि आपका नॉलेज परफेक्ट होता जाएगा। रिवीजन नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे और फिर बोलेंगे यार ये समझ में नहीं आया, तो जबकि मैं काफी वीडियो आपके लिए बना चुका हूं, उसमें से आप एक एक करके देखते रहिए और ऑडियो भी सुनते रहिएगा। ऑडियो सुनने से आपको क्या फायदा होगा कि आपका रिवीजन होता रहेगा। ऑडियो कहां से सुनेंगे? khabri app पर। khabri app का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाके प्ले स्टोर में khabri app को डाउनलोड कीजिए और इस चैनल को फॉलो कीजिए knowledge uptodate को, तो आपका नॉलेज भी अप टू डेट हो जाएगा। तो आइए सर्किट के अनुसार हम देखते हैं कि कैसे होता है पहली नैच पे ऑटो रिग्रेशन और उसका अलग-अलग ट्रबल शूटिंग।
तो जैसा कि विश्वनाथन जी पूछ रहे हैं कि पहली नॉच पे ऑटो रिग्रेशन आता है और पीछे वाला BL अनलॉक हो गया, तो नॉन मॉडिफाइड और मॉडिफाइड में क्या ट्रबल शूटिंग करेंगे। जैसा कि हमने थ्योरी में पढ़ा है कि मॉडिफाइड loco में हमें GR का मैनुअल करना पड़ेगा, अगर वो BL जो है लॉक नहीं होता है तो GR का मैनुअल करके सेक्शन क्लियर करना पड़ेगा। और नॉन मॉडिफाइड loco है तो उसमें Q118 को वेज करके EEC से गाड़ी चलाएंगे। तो मैं सर, इन्होंने बोला कि सर्किट के अनुसार बताना, तो मैं सर्किट के अनुसार बता देता हूँ।
सबसे पहले बात करते हैं मॉडिफाइड loco, क्योंकि आजकल अधिकतर loco मॉडिफाइड ही हो गए हैं। तो मॉडिफाइड loco का टेप चेंजर CONTROL CIRCUIT है। इसमें हम देखेंगे पीछे वाला बीएल अनलॉक हो गया और लॉक करने पर भी लॉक नहीं हो रहा है। तो पहली नॉच पे auto regression कैसे आता है वो देख लेते हैं। जैसे आपने इधर देखो एम पी प्लस है, यहाँ से नॉच लिया, वी वन एनर्जाइज हुआ, नॉच आई, लेकिन पीछे वाले loco में ये एमपी जो कॉन्टैक्ट है ना, ये दोनों loco के ऐसा समझ, मतलब दोनों कैब के हैं, ये पैरेलल में ऐसे इंटरलॉक रहते हैं। तो क्या हुआ, पीछे वाली कैब में जो है एमपी जीरो पे है, अब वो बीएल क्या हुआ है, अनलॉक है। तो जैसे ही इधर से नॉच लिया, नॉच तो आया, नो प्रॉब्लम, लेकिन क्या हुआ कि एमपी जीरो होने के कारण इस ब्रांच से रिग्रेशन आ जाएगा। तो जैसे नॉच लेंगे रिग्रेशन आता जाएगा, क्योंकि बिटवीन नॉच में क्यू फिफ्टी टू एनर्जाइज होती है ना थोड़ी देर के लिए, तो क्या होता है ये इंटरलॉक खुल जाता है, तुरंत नॉच नहीं आएगा, ऐसा नहीं होता, रिग्रेशन आएगा, नॉच तो आएगी लेकिन auto regression आ जाएगा, ये आता है auto regression. अब हमें बताया गया है कि यहाँ पे हम जीआर का मैनुअल करके सेक्शन क्लियर करेंगे, क्योंकि जेड एस एम एस को आपने भले जीरो पे रखा, कोई बात नहीं, जीरो पे रख दिया यहाँ पे जेड एस एम एस को। अब क्या होता है, जेड एस एम एस की जीरो पर रखने में वी वन पे कोई कट पैदा नहीं हुआ है, तो यहाँ से नॉच लिया, नॉच तो आया, और यहाँ एमपी की तरह वी टू पे भी कोई कट पैदा नहीं हुआ जेड एस एम एस के तरह, तो यहाँ भी नॉच रिग्रेशन चालू ही रहेगा, चाहे आप ई सी से लॉन्च लेंगे तो भी। इसलिए हमें सफलता नहीं मिलेगी। तो हम मॉडिफाइड loco में क्यू वन वन एट को वेज करके ही, मतलब सॉरी जी आर का मैनुअल करके ही सेक्शन क्लियर करेंगे। जी आर का मैनुअल करते समय क्या होगा, जेड एस एम एस हैंडल को आप निकाल लेते हैं तो यहाँ से इंटरलॉक खुल जाएगा, यानी कि एमपी का सर्किट और ईसी का सर्किट खत्म हो जाएगा। खत्म होके क्या होगा, हम मैनुअल करेंगे वी वन जो काम एमपी से ईसी से कर रहे थे वो काम हम अब जीआर के हैंडल के द्वारा हम खुद जीआर को घुमाएंगे। तो यहाँ पे पीछे वाली बीएल का कोई अनलॉक हो नहीं हो उससे कोई वास्ता नहीं रह जाएगा, क्योंकि आपने कंट्रोल पूरा खत्म कर दिया एमपी का। इसके लिए पीछे वाले कैब के इंटरलॉक से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जीआर का मैनुअल ही करना पड़ेगा। यहाँ पे हम ईसी से गाड़ी नहीं चला पाएंगे। तो ये है मॉडिफाइड loco में। अब बात करते हैं नॉन मॉडिफाइड यानी कि पुराने loco में। हालांकि पुराने सर्किट अब सबके पास नहीं है, लेकिन मैंने हाथ से बना दिया समझाने के लिए, तो आपको समझा देता हूँ। ये ये सर्किट मैंने एक बनाया है, तो यहाँ मैं नॉन मॉडिफाइड loco का मैंने चित्र बना के बताता हूँ। ये देखिए, जैसे सीसीपीटी से सप्लाई आ रही, बीएल अनलॉक कर चुके हैं, जैसे कि मैंने पहले वाले loco, ये बीएल भी ये दोनों कैब के ऐसे रहते हैं, ऐसा ध्यान रखना पैरेलल में। अब क्या हुआ, यहाँ पे देखो एक्स्ट्रा इंटरलॉक दिया ये जेड एस एम एस का, यहाँ पे इंटरलॉक दिया। इसको मैं अच्छी तरह समझा देता हूँ आपको। अब यहाँ पे आपने एमपी को प्लस पे रखा, एक नॉच लिया और नॉच आ गया, जीआर एक नॉच पे वी वन एनर्जाइज हुआ, जीआर एक नॉच पे चला गया है, ठीक है। आधी नॉच पे क्यू फिफ्टी टू एनर्जाइज हुई, एनसी खुला, एक नॉच आया, जैसे आपने एमपी को वापस एन पर रखा, Q fifty two D energise हुई और एनसी इंटरलॉक लग गया। अब आपने क्या बोला है कि पीछे वाला बी एल अनलॉक है तो एमपी जीरो के द्वारा भी रिग्रेशन आ रहा है, तो यहाँ से आ रहा है, जैसा कि पहले वाले सर्किट में मैंने बताया, क्योंकि जेड एस एम एस अभी एक पे है नॉर्मल कंडीशन में, एक पे एक पे एक पे एमपी की सप्लाई को वी टू पे भी जाने देता है और वी वन पे भी एमपी की सप्लाई को जेड एस एम एस एक पर होने पर सप्लाई को जाने देता है। तो auto regression ऐसे आ रहा है। अब बात कर रहे हैं auto regression ट्रबल शूटिंग कैसे करें। ट्रबल शूटिंग करने के लिए हमको जेड एस एम एस को जीरो पे रख देना है। तो जीरो पे जैसे रखेंगे ये यहाँ से कट पैदा हो जाएगा, यानी कि एमपी का सर्किट खत्म, यहाँ भी कट पैदा हो गया, एमपी का सर्किट खत्म हो गया। जीरो का क्या रहेगा, ये जो जीरो कॉन्टेक्ट ये लगा रहेगा इधर, ये भी इधर जाएगा, ये भी इधर जाएगा। तो जेड एस एम एस को जीरो पर रखा, यहाँ भी इंटरलॉक है, यहाँ भी इंटरलॉक है, जीरो का है, ये भी, ये भी जीरो का है। तो यहाँ से M P zero N N का है, तो हमने एम पी एन पे रखा हुआ है, तो ये इंटरलॉक लगा हुआ है। अब यहाँ से आपने बी पी पी को दबा से जब नॉच लिया तो जीरो का होने का इधर से सप्लाई जाएगी और वी वन एनर्जाइज होगा, नॉच प्रोग्रेस करेगा। और ये जो जा रहा है उधर क्यू फिफ्टी टू को भी, और यहाँ से एक वायर और भी जा रहा है उधर, तो वो प्रोग्रेशन चालू रहेगा। अब बात करते हैं कि इसमें पीछे वाला बी एल अनलॉक रह गया तो क्या करेंगे। अब पीछे वाला बी एल अनलॉक रह गया है तो जेड एस एम एस को हम जीरो पे रख देंगे। जीरो पे से एम पी का सेट खत्म होगा और इधर से प्रोग्रेस चालू हो जाएगा। <clears throat> ये नॉन मॉडिफाइड loco है। अब क्या होगा, आपने नॉच तो ले लिया, लेकिन जैसे ही एक नॉच लिया, एमपी तो पीछे वाली कैब में जीरो है, बी एल अनलॉक है, तो क्या होगा लफड़ा, ये देखो, ये देख रहे हैं क्यू फोर्टी सिक्स रिले का जो ब्रांच है, एम पी जीरो का इंटरलॉक है, तो M P zero S M G R open between notch, मान ला कि ये बिटवीन नॉच पे आता है तभी होता नहीं होता, फुल नॉच पे लगा रहता है। जी आर एक से बत्तीस ये लग जाएगा, Z S M G R normal है अभी हैंडल, क्यू फोर्टी सिक्स energise हो जाएगी। जैसे ही जी आर किसी नॉच पे जाएगा ये इंटरलॉक लगेगा और क्यू फोर्टी सिक्स एनर्जाइज हो गई तो डीजे ट्रिप हो जाएगा। ठीक है, नॉच तो आएगी लेकिन डीजे ट्रिप हो जाएगा। तो इससे बचने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसी से तो गाड़ी चला रहे हैं एमपी का सेट खत्म करके, लेकिन इससे कैसे बचें, इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, क्यू वन वन एट को वेज कर देते हैं। तो नॉन मॉडिफाइड loco में क्यू फोर्टी सिक्स तो एनर्जाइज होगी, उसका एनसी इंटरलॉक भी खुलेगा क्यू वन वन एट पर, परंतु क्यू वन वन एट को वेज कर देंगे। इसके लिए क्या होगा कि डीजे ट्रिप नहीं होगा। तो नॉन मॉडिफाइड loco में क्यू वन वन एट को वेज करके ईईसी से गाड़ी चलाएंगे। कब? जब पहली नॉच पर auto regression आता है और पीछे वाला बीएल अनलॉक हो गया है, लॉक नहीं हो रहा है, तो नॉन मॉडिफाइड loco में क्यू वन वन एट को वेज करके ईईसी से गाड़ी चलाएंगे, बीपीपी बीपीआर से नॉर्मल वर्किंग करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन मॉडिफाइड loco में ये इंटरलॉक नहीं होने के कारण हमें जीआर का मैनुअल ऑपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि मॉडिफाइड loco में एमपी और ईईसी दोनों साथ में काम करते हैं। तो मुझे लगता है कि अब ये सर्किट के साथ समझाने से आपको चित्र समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।